आइए प्यारे बच्चों शुरू करते हैं हम लोग अपना पैसेज। और आज का पैसेज बहुत ही शानदार है, बहुत ही अच्छे अच्छे वर्ड्स भी आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पैसेज को सॉल्व करने के लिए प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप रोज़ एक प्रैक-, एक पैसेज हार्ड या इजी कुछ भी अगर आप देखते हो बस, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि एक दो महीने बाद आपको पैसेज से प्यार हो जाएगा, आपको पैसेज बहुत अच्छा लगने लगेगा। इसलिए पैसेज को रोज़ पढ़ना चाहिए, रोज़ कम से कम एक पैसेज पढ़ लेना चाहिए। तो आप एग्जाम में ढूंढोगे कि पैसेज ही आए ज़्यादा से ज़्यादा। तो ठीक है, आइए शुरू करते हैं हम लोग पैसेज अपना। If India takes up the doctrine of the sword, बहुत बढ़िया लाइन है, मैं आपको समझाता हूँ। टेक, टेकअप का मतलब होता है स्वीकार लेना, अपना लेना या स्वीकार लेना, ये एक फ्रेजल वर्ब है। तो टेकअप, टेक में एस लगाया क्योंकि इंडिया हमारा सिंगुलर है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के हिसाब से ता है, ते है, ती है वाला वाक्य। तो यदि भारत अपनाता है सिद्धांत को ऑफ the sword यानी तलवार, तलवार स्वॉर्ड का हिंदी होता है तलवार, तलवार के सिद्धांत को यदि हमारा इंडिया स्वीकारता है, अपनाता है, अर्थात हिंसा। देखो स्वॉर्ड का मतलब तलवार, और तलवार अगर कोई स्वीकार कर रहा है, तलवार को अपना रहा है, इसका मतलब कि वो हिंसा करना चाहता है। तो लेखक क्या कहता है, ध्यान से सुनो। लेखक ये कह रहा है कि यदि भारत स्वीकारता है तलवार के सिद्धांत को यानी हिंसा के सिद्धांत को, शी, तो शी का मतलब इंडिया, यहाँ पर शी को इंडिया बोला है, ठीक है, इंडिया भारत माता तो बोले, इसीलिए शी बोला है। तो कह रहा है कि यदि भारत स्वीकारता है तलवार के सिद्धांत को यानी हिंसा के सिद्धांत को, मार पीट मार काट, और समझ रहे हो ना, तो she, she मे, मे का मतलब शायद सकता है, तो शी का मतलब वो इंडिया हमारी भारत माता, तो she may gain temporary victory, तो हो सकता है, मे का मतलब होता है शायद हो सकता है, तो हो सकता है कि वह प्राप्त कर ले, गेन का हिंदी प्राप्त कर लेना, टेम्पररी विक्ट्री यानी, अ, अस्थायी विजय, टेम्पररी विक्ट्री मतलब हो सकता है कि थोड़े देर के लिए वो विजय प्राप्त कर ले। She may gain temporary victory, यदि हमारा देश अहिंसा का सिद्धांत अपनाता है तो हो सकता है कि वह थोड़े देर के लिए टेम्पररी विक्ट्री यानी अस्थायी विजय प्राप्त कर ले। फिर कह रहा है लेखक कि then, तब, तब इंडिया will seize, seize का हिंदी होता है बंद हो जाना या रुक जाना। तो कह रहा है कि यदि भारत हिंसा का सिद्धांत अपना लेता है तो हो सकता है कि हमारा जो देश है वो थोड़े देर के लिए विजय प्राप्त कर ले, बहुत आगे बढ़ जाए। लेकिन एक और बात जान लो, then भारत यानी India will cease to be, to be का मतलब होना, भारत बंद हो जाएगा होना the pride of my heart, मेरे हृदय का, मेरे दिल की गौरव, प्राइड का हिंदी गौरव या शान। तो याद रखिएगा कि यदि भारत सर, अ, यदि भारत हिंसा का सिद्धांत अपनाती है तो हो सकता है कि वो थोड़े देर के लिए विजय प्राप्त कर ले, एक अस्थायी विजय प्राप्त कर ले, लेकिन देन इंडिया विल सीज, लेकिन भारत बंद हो जाएगा to be the pride of my heart, मेरे दिल का प्राइड यानी गौरव होना वो बंद हो जाएगा। यानी अब मैं अपने देश को अपने, अपनी शान नहीं मानूंगा। अगर मेरा देश, अगर भारत हिंसा के सिद्धांत को स्वीकारता है तो याद रखिएगा India will cease to be the pride of my heart, Bharat मेरे हृदय की शान को या गौरव होना को बंद हो जाएगा, यानी हम, मैं भारत को फिर पसंद नहीं करूँगा। कह रहा है कि I am wedded, वेड देखो वेड से बना है वेडेड, और वेड का मतलब होता है विवाह करना, तो मैं विवाहित हूँ। तो देखो वेडेड का मतलब यहाँ पे विवाहित अच्छा नहीं लग रहा है, वेडेड का एक और मीनिंग होता है वफादार। तो कह रहा है कि I am wedded to India, मैं भारत के प्रति, मैं भारत के प्रति वफादार हूँ, मैं भारत के प्रति वफादार हूँ। क्यों वफादार हूँ? बिकॉज, क्योंकि आई ओ माई ऑल, मैं सब कुछ, मतलब मेरा जो सब कुछ है, माई ऑल, मैं आभारी हूँ अपने सारे चीज़ों का, टू इंडिया, भारत के। यानी ओ का मतलब ऋणी होना या आभारी होना। तो आई ओ माई ऑल मतलब मेरा जो सब कुछ है मैं सबका ऋणी हूँ, आभारी हूँ। किसके प्रति? टू इंडिया, भारत के प्रति। यानी भारत ने ही मुझे सब कुछ दिया है, इसलिए जो कुछ है मेरे पास वो सब भारत का है। ओ डब्ल्यू ई, ओ का मतलब होता है ऋणी होना, आभारी होना, ठीक है ना, कर्जदार होना या देनदार होना। तो मैं अपने सब कुछ, अपने सारे चीज़ों का, माई ऑल, मैं अपनी सारी चीज़ों का देनदार हूँ, कर्जदार हूँ टू इंडिया, मतलब भारत के प्रति। यानी भारत ने ही मुझे सब कुछ दिया है, इसलिए I am wedded to India, इसलिए मैं भारत से एकदम जुड़ा हुआ हूँ, वेडेड हूँ, जुड़ा हुआ हूँ, उससे एकदम संगठित हूँ, जुड़ा हूँ, और या वफादार समझ लो, वेडेड का हिंदी वफादार। तो मैं भारत के लिए एकदम वफादार हूँ क्योंकि मेरा सब कुछ जो है वो भारत का ही है। आई बिलीव एब्सोल्युटली, मैं पूर्ण रूप से यह विश्वास करता हूँ, एब्सोल्युटली का, एब्सोल्युटली का हिंदी होता है विश्वास करना। तो मैं पूर्ण रूप से यह विश्वास करता हूँ दैट की शी हैज़, यहाँ पे हैज़ है, ये एज नहीं है, ये हैज़ है। तो I believe absolutely that she has a mission for all the world, मैं पूर्ण रूप से यह विश्वास करता हूँ कि जो मेरा भारत है, शी, शी को भारत कह रहा है, भारत को ही शी कह रहा है, she has a mission for all the world, मतलब इस पूरे विश्व के लिए इसके पास योजना है। यानी, अ, भारत जो हमारा देश है उसके पास ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, कल्चर है जो मतलब पूरा विश्व फॉलो करता है, पूरे विश्व को एक साथ लेके चलने वाला हमारा देश है। तो मेरे को पूरा पूर्ण रूप से विश्वास है कि she has a mission for all the world, पूरे दुनिया के लिए इसके पास एक मिशन है। She is not to copy Europe blindly, she मतलब India is not to copy, India copy करने को नहीं है, यानी कॉपी नहीं करने वाली है। जैसे शी इज टू गो, वह जाने वाली है या जाने को है। राम इज टू प्ले, राम खेलने को है। Ram is not to play, Ram नहीं खेलने को है। Ram is not to dance, Ram नहीं नाचने को है। तो she is not to copy, copy माने नकल करना, तो वह कॉपी करने को नहीं है, यानी कॉपी करने वाला नहीं है हमारा देश। किसको? यूरोप को, ब्लाइंडली एकदम आंख बंद करके। अर्थात यूरोपियन जो कंट्रीज़ हैं, यूरोप के जो कंट्रीज़ हैं, उनको एकदम आंख बंद करके हमारा देश नहीं स्वीकार लेगा। यूरोप में जो कल्चर्स हैं वगैरह, वो मेरे देश को, मेरा देश उसे नहीं स्वीकारेगा आंख बंद करके, परखेगा तब स्वीकारेगा किसी भी चीज़ को, या किसी भी दूसरे देश के चीज़ों को हमारा देश आंख बंद करके ब्लाइंडली नहीं स्वीकार सकता, कॉपी नहीं कर सकता उसका।
कह रहा है कि इंडियाज एक्सेप्टेंस, इंडिया का स्वीकृति ऑफ द स्वॉर्ड यानी हिंसा, स्वॉर्ड मतलब यहाँ पर हम हिंसा मानेंगे, तलवार यानी हिंसा। भारत की स्वीकृति हिंसा का यानी हिंसा की स्वीकृति भारत की will be the hour of my trial, ये मेरी परीक्षा की घड़ी होगी। आवर ऑफ माई ट्रायल का मतलब होता है, देखो आवर माने होता है घंटा या समय, और माई ट्रायल माने मेरी परीक्षा, ट्रायल का हिंदी परीक्षा। तो भारत की स्वीकृति हिंसा वाली, हिंसा की स्वीकृति विल बी होगी the hour of my trial, ये मेरी परीक्षा की घड़ी होगी, ये मेरा एक परीक्षा का समय होगा। यदि भारत हिंसा का सिद्धांत अपना लेता है तो समझ लो कि इसमें मेरी परीक्षा, ये मेरी एक परीक्षा की मेरी घड़ी होगी कि मेरा देश ऐसा करेगा। और आई होप, और मुझे ये आशा है, और ये मुझे आशा है, आई होप ये मुझे उम्मीद है, I shall not be found wanting, और मुझे आशा है कि मैं खाली हाथ नहीं आऊँगा। अर्थात, अर्थात अगर भारत स्वीकारता है, अगर भारत स्वीकारता है ऐसी चीज़ों को, तो मैं जानता हूँ कि भारत कभी भी गलत तरीके से कोई काम नहीं करेगा। मैं जानता हूँ, मुझे उम्मीद है कि I shall not be found wanting. Wanting का मतलब अभावग्रस्त यानी खाली हाथ। मुझे पता है, मुझे पूरा उम्मीद है कि मैं खाली हाथ नहीं आऊँगा, मतलब मैं, मुझे निराशा नहीं मिलेगी। अगर भारत स्वीकारता भी है तो ये मेरे लिए परीक्षा की घड़ी होगी और मैं जानता हूँ कि ऐसा कभी नहीं करने वाला है। आई, आई, मुझे पूरा उम्मीद है कि I shall not be found wanting. Wanting का मतलब अभावग्रस्त। अगर ऐसा भारत स्वीकारता है तो ये मेरे लिए एक परीक्षा की घड़ी होगी और मैं जानता हूँ कि भारत ऐसा कभी स्वीकारेगा नहीं। वही कह रहा है कि और मुझे उम्मीद है, I hope I shall not be found wanting, कि मैं अभावग्रस्त नहीं होऊंगा, यानी मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, मैं परीक्षा में सफल होऊंगा, यानी मेरा भारत कभी भी हिंसा का साथ देगा ही नहीं। कह रहा है कि my religion has no geographical limits, कह रहा है कि मेरा जो धर्म है, मेरा जो धर्म है, मैं भारत में रहता हूँ और मेरा जो धर्म है, ये ऑथर सब बातें कह रहा है। देखो ऑथर बहुत ही मोरली स्ट्रांग है, बहुत ही उसके अंदर नैतिकता भरा हुआ है। कह रहा है कि my religion has no geographical limits, मेरे धर्म के पास, जो मेरा धर्म है वो कोई जियोग्राफिकल लिमिट्स नहीं रखा है, अर्थात वो भौगोलिक सीमा नहीं रखा है, अर्थात वो ऐसा नहीं, हमारा, हमारा धर्म ये नहीं कहता कि मैं सिर्फ भारत में ही रहूँगा और भारत में रह करके भारत से ही प्यार करूँगा। मेरा जो रिलीजन है इसका कोई सीमा नहीं है, ये हर पूरे विश्व में बसा हुआ है, हर जगह फैला हुआ है और सब जगह अहिंसा की ही बात करता है, वो हिंसा की बात कभी नहीं करता है। तो my religion has no geographical limits, मेरे धर्म में कोई भी भौगोलिक सीमा नहीं है कि मैं बस इतने ही सीमा में अपने धर्म का प्रचार करूंगा या अपने धर्म से जुड़ा रहूंगा। मैं बाहर भी जाऊंगा तो मैं बाहर भी अपने ही, अ, अहिंसा का पाठ पढ़ाऊंगा या अहिंसा का पालन करूंगा। कह रहा है कि if I have a living faith in it, यदि मेरे को इसमें पूरा विश्वास है मेरे धर्म में, if I have a living faith in it, देखो मेरे जो, मेरा जो रिलीजन है इसका कोई भौगोलिक सीमा नहीं है, और यदि if I have a living faith in it, और मेरे पास यदि एकदम सजीव विश्वास, एकदम सक्रिय विश्वास है इसके अंदर, तो it will transcend my love for India herself.
ट्रांसेंड का मतलब होता है और ऊपर ले जाना, ट्रांसेंड का मतलब होता है और ऊपर ले जाना। तो यदि अगर मुझे मेरे धर्म में पूरा विश्वास है तो मेरा धर्म यानी इट मतलब मेरा धर्म, मेरी आस्था will transcend my love for India herself. Herself माने खुद, इंडिया मतलब इंडिया पर जोर देने के लिए हरसेल्फ आया है। तो भारत के लिए खुद जो मेरा प्रेम है, my love for India herself, Bharat के लिए जो मेरा प्रेम है उसको यह विश्वास या वो जो मेरा धर्म है वो क्या करेगा, और ऊपर ले जाएगा, ट्रांसेंड करेगा। मेरे it will transcend my love, ये मेरा जो भारत के लिए प्रेम है ना इसको और ऊपर ले जाएगा। ट्रांसेंड का मतलब होता है और ऊपर ले जाना। तो वही कह रहा है कि मेरे धर्म का कोई भी भौगोलिक सीमा नहीं है और यदि मेरे को मेरे धर्म में विश्वास है तो इट, इट मतलब मेरा धर्म, विल ट्रांसेंड माय लव, यह मेरे प्रेम को ट्रांसेंड करेगा अर्थात और आगे बढ़ाएगा, फॉर इंडिया, भारत के लिए जो भी मेरा प्रेम है उसको और अच्छा बढ़ाएगा। कह रहा है कि माई लाइफ इज डेडिकेटेड, मेरा जीवन तो समर्पित है। ये लेखक कह रहा है कि माई लाइफ इज डेडिकेटेड, मेरा जीवन तो समर्पित है to the service of India, Bharat की सेवा के लिए। मेरा पूरा जीवन समर्पित है भारत की सेवा के लिए, वो भी किस माध्यम से, through the religion of non violence, यानी अहिंसा के धर्म के माध्यम से, यानी अहिंसा के ही धर्म के माध्यम से, यानी अहिंसा के रास्ते ही मेरा पूरा जीवन भारत के लिए एकदम समर्पित है, अहिंसा के धर्म के रास्ते। और अहिंसा के लिए कह रहा है कि विच आई बिलीव, और जिसको मैं मानता हूँ to be the root of Hinduism, और वो अहिंसा को कह रहा है कि विच आई बिलीव, जिसको मैं मानता हूँ to be the root of Hinduism, जो हिंदुज़म यानी हिंदुत्व का, हिंदुत्व धर्म का, हिंदू धर्म का जो रूट है, एकदम जड़ है, वो अहिंसा। उसी अहिंसा के धर्म के रास्ते मेरा पूरा जीवन इंडिया के सर्विस के लिए डेडिकेटेड है, समर्पित है। यानी आप देख सकते हो कि इस कहानी में, इस पैसेज में लेखक ये कहना चाहता है कि मतलब मेरा देश सबसे आगे है, सबसे अच्छा है और हम एकदम अहिंसावादी हैं, हम कोई भी हिंसा नहीं करते। मेरा धर्म जो है वो बहुत बड़ा धर्म है और वो किसी भी जियोग्राफिकल लिमिट यानी भौगोलिक सीमा में बंधा नहीं है, उसका विस्तार होता रहता है और हर जगह अपना प्रेम दिखाता रहता है, अहिंसा का पाठ पढ़ता है और अहिंसा का पाठ पढ़ाता रहता है। जो भी हो, प्रश्न उत्तर को देखते हैं। The author of the passages, मतलब ये कह रहा है कि जो पैसेज जो हम लोग पढ़े उसका ऑथर है क्या है। चार ऑप्शंस है। Very critical of his own philosophy of life, मतलब अपने जी, अपने ही जीवन के अपने धारणा के प्रति वो बहुत ही क्रिटिकल एंड नाजुक है, ऐसा कुछ तो नहीं दिख रहा है। Deeply aware of his failure in life, मतलब पूरा सतर्क है गहराई से एकदम अवेयर है, जागरूक है अपनी जीवन में असफलता के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। अनश्योर यानी श्योर नहीं है वो of what religion can do to politics, कि धर्म राजनीति के साथ क्या कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। The author of the passage is D, morally strong and invincible, यानी जो हमारा पैसेज का ऑथर है वो मोरली स्ट्रांग है, यानी उसके अंदर नैतिकता बहुत भरा है, वो कभी भी मार काट दूसरे का नुकसान नहीं चाहता है। मोरली स्ट्रांग का मतलब क्या है? एक ऐसा इंसान जो हमेशा दूसरों का भला चाहे, कभी किसी का नुकसान ना करे, तो वो बहुत ही मोरली स्ट्रांग है एंड इनविंसिबल है और अजेय है, उस पर कोई विजय नहीं प्राप्त कर सकता। हमारा लेखक बहुत ही दृढ़ है और वो कह रहा है कि मैं हम, हम कभी भी, हमारा देश कभी भी किसी का नुकसान करेगा ही नहीं। अगर ऐसा होता है तो भाई मेरे लिए परीक्षा की घड़ी होगी, लेकिन ऐसा कभी होगा नहीं। तो एकदम इनविंसिबल है, अज-, अजेय है, मतलब उस पर कोई विजय नहीं प्राप्त कर सकता। तो आंसर होगा D. The expression doctrine of the sword means, पूछ रहा है जो ये भाव प्रकट हुआ था डॉक्ट्रिन ऑफ द वर्ड, इसका क्या मतलब है? तलवार का सिद्धांत, तलवार का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन माने सिद्धांत, जिसे हम लोग प्रिंसिपल भी कहते हैं, प्रिंसिपल भी कहते हैं ना, डॉक्ट्रिन का हिंदी प्रिंसिपल भी होता है मतलब। तो तलवार का सिद्धांत का मतलब क्या है? तानाशाही हो सकता है भाई, देखते हैं। और belief in the use of violent methods, यानी हिंसक तरीकों को, तरीकों के प्रयोग में विश्वास। तीसरा है फाइटिंग विद अ स्वॉर्ड, तलवार से लड़ना, और हैबिट ऑफ कैरिंग आर्म्स, यानी हथियारों को लेकर के चलने की आदत। तो भाई इसमें पैसेज में साफ कहा था कि डॉक्ट्रिन ऑफ द स्वॉर्ड का मतलब है कि, अ, हिंसा, हिंसा का साथ देना, हिंसक तरीके से काम करना। तो आंसर होगा B, belief in the use of violent methods, यानी हिंसक तरीकों का प्रयोग करने का, करने में विश्वास। आंसर होगा बी। कह रहा है कि इंडिया विल सीज, इंडिया बंद हो जाएगा, to be the pride, to be a pride of writer's heart, लेखक के हृदय का गर्व, गौरव बनना भारत बंद हो जाएगा जब, जब इट दूसरों को कॉपी करेगा, अब किसी भी कारण के लिए नहीं लड़ेगा, follows the path of violence, यानी हिंसा के पाथ को फॉलो करेगा, और has no mission for world, जब इसके पास कोई मिशन नहीं होगा वर्ल्ड के लिए। प्यारे बच्चों, कह रहा है कि मैं भारत जो कि मेरा गौरव है, लेखक कह रहा है कि लेखक के हृदय का प्रश्न कह रहा है कि भारत बंद हो जाएगा लेखक के गौरव होना जब it follows the path of violence, violence माने हिंसा, जब वह हिंसा के पाथ माने रास्ता को फॉलो करेगा, जब हमारा देश हिंसा के रास्ते को स्वीकारेगा तो यह हमारा गौरव, जो लेखक कहता है कि भारत जो कि मेरे एक गौरव, मतलब ये मेरी शान है, ये बंद हो जाएगा शान होना।
द एक्सप्रेशन, ये जो भाव है आवर ऑफ द ट्रायल, ऊपर आया था ना वर्ड परीक्षा की घड़ी, in the passage given above means, जो पैसेज में ऊपर दिया गया है आवर ऑफ ट्रायल, इसका मतलब क्या है? Means the time, the time ऐसा समय when one principle are put to test. Answer होगा डी, सी, व्हेन कह रहा है कि आवर ऑफ ट्रायल का मतलब है पैसेज में द टाइम, वह समय, व्हेन जब, वंस प्रिंसिपल किसी का सिद्धांत आर पुट टू टेस्ट, जब उसको टेस्ट के लिए, परीक्षण के लिए रखा जाता है। आवर ऑफ ट्रायल का मतलब होता है परीक्षा का समय, अर्थात जब किसी के सिद्धांत ऊपर, चूंकि सिद्धांत की ही बातें हो रही हैं, सिद्धांत की ही बातें चल रही हैं कि अगर हमारा भारत देश स्वीकारता है, अगर स्वीकारता है हमारा भारत देश हिंसा, हिंसा जैसी चीज़ों को अगर स्वीकारता है तो समझ लो कि ये मेरा जो सिद्धांत है या हमारे जो भारत देश का सिद्धांत है, ये एक पर, उसकी एक परीक्षा का ही समय होगा। तो passage given in the mean, passage given above means the time when principle, principles are put to test, जब प्रिंसिपल को यानी सिद्धांत को परीक्षा के लिए रखा जाता है। आवर ऑफ ट्रायल का मतलब था परीक्षा का समय, और चूंकि ऊपर सिद्धांत की ही बातें हो रही हैं तो यहाँ पर पैसेज के अनुसार हुआ आवर ऑफ ट्रायल का कि जब किसी के सिद्धांत को परीक्षा के लिए रखा जाता है, परीक्षण का समय। तो प्यारे बच्चों पैसेज क्लियर हुआ होगा, बहुत ही सिंपल है पैसेज, आ, लेकिन अगर आपके पास हैबिट नहीं है पढ़ने की तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, इसलिए प्रैक्टिस करते रहना है, अभ्यास करते रहना है। जो भी दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स, बॉक्स में लिखिएगा, मैं इसका रिप्लाई करूँगा। ठीक है, थैंक यू।